तभी राजकुमारी ने आदित्य को कहा, मैंने कहा था ना कि मैं तुमसे मिलने आ रही हूँ। उसे देखते ही आदित्य के चेहरे का रंग उड़ गया और उसके मुंह से कोई बोल नहीं निकल रहे थे। वो उसे एकटक देखे जा रहा था। तभी पीछे से दिव्या की आवाज़ आई, क्या बात है आदित्य, कौन है दरवाजे पर, तुम किससे बातें कर रहे हो? इस पर आदित्य कोई जवाब नहीं दे पाया। तभी दिव्या पीछे से उठकर आती हैं और देखती हैं कि वहां पर कोई भी नहीं होता है। इस पर आदित्य को कहती हैं, यहाँ पर तो कोई भी नहीं है, तुम किससे बातें कर रहे थे? इस पर आदित्य हैरानी से दिव्या की ओर देखता है और फिर उस राजकुमारी की ओर देखता है। राजकुमारी आदित्य को कहती हैं कि केवल तुम ही मुझे देख सकते हो आदित्य, दिव्या नहीं। अब जब मैं यहाँ पर आ ही गई हूँ तो अब मैं यहाँ से कभी वापस नहीं जाऊंगी। तभी दिव्या आदित्य को हिलाती हैं। आदित्य को होश आता है तो वह देखता है कि वहाँ पर कोई भी नहीं होता। वह कहती है कि आदित्य कहाँ खो गए थे तुम, दरवाजे पर तो कोई भी नहीं है, आगे तुम किस सोच में डूबे हुए हो? आदित्य दिव्या को लेकर अंदर आता है और दरवाज़ा बंद करके जैसे ही पीछे मुड़ता है तो देखता है कि वह राजकुमारी सामने सोफे पर बैठी होती है और आदित्य को देखकर मुस्कुरा रही होती है। उसे देखते ही आदित्य के माथे पर पसीना आने लगता है और उसकी दिल की धड़कनें बढ़ जाती हैं और वह बेहोश हो जाता है। इस पर दिव्या आदित्य को होश में लाने के लिए उसके चेहरे पर पानी के छींटे मारती हैं और उसे कहती हैं कि क्या हुआ आदित्य, तुम इतने डरे हुए क्यों हो? ऐसा तुमने क्या देख लिया जो तुम इतने डरे हुए हो? तब आदित्य हैरान परेशान सा चारों तरफ देखता है। तभी उसे अपने बेड के सिरहाने पर वही राजकुमारी बैठे हुए दिखाई देती हैं। इस पर वह दिव्या को कहता है कि दिव्या जिस कुंभलगढ़ वाली राजकुमारी से मेरा विवाह हुआ था वहीं से कमरे में है और मेरे सिरहाने पर बैठी है। इस पर दिव्या कहती है, कहाँ है वह? यहाँ पर तो कोई भी नहीं है, यहाँ पर तो तुम और मैं ही है, मुझे लगता है कि तुम्हें वहम हुआ है। इस पर आदित्य कहता है कि नहीं नहीं दिव्या, देखो वह यहीं पर बैठी हुई है और कैसे मुस्कुरा रही है। इस पर वह राजकुमारी कहती है, मैंने तुमसे कहा था ना आदित्य कि केवल तुम्हें मुझे देख सकते हो, तुम्हारे अलावा और कोई भी मुझे नहीं देख सकता है। इस पर आदित्य कहता है कि तुम मेरी जिंदगी से चली जाओ, मैं तुम्हें नहीं जानता हूँ, कौन हो तुम? इस पर दिव्या कहती है कि आदित्य यहाँ पर कोई नहीं है, तुम आराम करो, शायद तुम्हें उस बात को ज़्यादा ही सीरियस ले ले गए हो। इस कहानी के अगले भाग की प्रतीक्षा करें और इसी प्रकार की रोमांचक horror stories के लिए paranormal files hindi को लाइक और सब्सक्राइब करें।